ओ माय गॉड, ये ग्लो देख रहे हो मेरे चेहरे पर? आप भी जानना चाहते हो ये कैसे आया और ये तवा रख के कैसे बैठी हूँ? यार मेरा तो beauty का चैनल है, आप भी सोचोगे मैम क्या उल्टे सीधे काम करने लगी है। तो यहाँ पर मैं आज आपको एक ऐसा gel बताने वाली हूँ जो अभी तक यूट्यूब पे किसी ने नहीं बताया होगा, और बताया होगा तो उनको ऐसे रिजल्ट मिले ही नहीं होंगे। आप मेरी Skin देख लीजिएगा, जो मैंने gel लगाया है उसके रिजल्ट देखिएगा, आप भी हैरान रह जाएंगे और आप भी सोचेंगे आज ही बना के लगा लूँ। Hello everyone, welcome to my channel Naturence Beauty World. कैसे हैं आप सभी? आज हम बात कर रहे हैं आप ही की डिमांड पे saffron gel के बारे में। मैंने रेडीमेड saffron gel आपको दिखाया था, तो आपने कहा था कि मैम होममेड बता दीजिएगा, क्योंकि देखो मैं भी एक बात बताऊं आपको, जब मैंने वो gel लगाया तो मुझे लग रहा था यार इससे अच्छा कुछ नहीं है, लेकिन जब मैंने होममेड बनाया आप सभी की डिमांड पे, और मुझे था भी, मैंने पहले ही मंगवा के रख लिया था कि मुझे होममेड तो जरूर बनाना है, बट मुझे बिलीव नहीं हो रहा था कि इतने अच्छे रिजल्ट आ सकते हैं होममेड के। मैं उस saffron gel को तो बिल्कुल भूल गई हूँ अपने होममेड के रिजल्ट देखकर, और आप भी इसे ट्राई करके जरूर देखिएगा और देखना चाहेंगे इसके रिजल्ट तो वीडियो में चलिएगा, टाइम वेस्ट ना करते हुए। बट वीडियो में जाने से पहले मैं आपको बताती हूँ कि सैफ्रॉन किस तरीके से हमारी Skin पे काम करता है, सैफ्रॉन में क्या पाया जाता है और ये किस किस काम आता है। सैफ्रॉन यानी केसर, केसर हमारे किचन में तो काम आता ही आता है और ये अपने चमकीले रंग के कारण जाना जाता है। ये हमारी Skin में भी, Skin के लिए भी काम आता है और ये हमारी किचन में भी काम आता है, और इसका कलर इतना सुंदर होता है। और किचन में आप पूछेंगे क्यों, जब भी आपने देखा होगा कि घर में कोई प्रेग्नेंट लेडी होती है तो हम बोलते हैं कि इसे केसर का दूध दे दो ताकि बच्चे का रंग गोरा हो जाए। तो एक तो बेनिफिट ये हो गया, आपको पता ही चल गया होगा कि केसर हमारी रंगत को निखारता है, Skin को ब्राइटन लुक देता है, Skin को ग्लोई बनाता है। तभी एक प्रेग्नेंट लेडी को घर में हम बोलते हैं कि इन्हें केसर का दूध पिलाइए। दूसरा, जब भी हम अपनी किचन में खीर बनाने जाते हैं तो भी आपने सुना होगा खीर बना रहे हो या रबड़ी बना रहे हो तो उसमें भी हम केसर का यूज करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि इसका कलर ही इतना सुंदर है कि आपकी रबड़ी के कलर को चेंज कर देता है और आपकी खीर में एक खुशबू तो लेकर आते ही आता है और इस, और स्वाद भी बहुत अच्छा होता है। तो ये स्पेशली अपने चमकीले रंग के कारण और अपने स्वाद के कारण जाना जाता है। और इसके Skin के लिए कितने बेनिफिट है, आप जब भी मार्केट में गए होंगे आपने अपनी क्रीम देखी होगी जो आप ब्राइटनिंग क्रीम लेते हैं तो उसमें भी सैफ्रॉन का यूज किया जाता है। या आपने अपनी फेशियल किट देखी होगी जो आप ब्राइटनिंग के लिए लेते हैं उसमें भी सैफ्रॉन का यूज होता है। तो सैफ्रॉन देखिए हमारे हर beauty और skincare के प्रोडक्ट में यूज किया जाता है क्योंकि सैफ्रॉन हमारी Skin को निखारता है। इसमें ऐसे दो तत्व पाए जाते हैं जो हमारी Skin की रंगत को निखारते हैं, Skin को इवन करते हैं। कि सैफ्रॉन में क्रोसिन और क्रोस्टिन नाम के ऐसे एंटीऑक्सीडेंट तत्व होते हैं जो Skin को चमकदार बनाते हैं। Skin और क्रोस्टिन आपकी Skin की पिगमेंटेशन को, दाग धब्बों को, टैनिंग को, सनबर्न को रिमूव कर देते हैं, अनइवन Skin को इवन कर देते हैं। उसके बाद जब हमारी Skin में कोई problem नहीं रहती है तो Skin खुद ब खुद चमकदार और ग्लोई हो जाती है। सेफ्रॉन में एंटीऑक्सीडेंट तत्व के साथ साथ एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, इसमें विटामिन सी पाया जाता है, इसीलिए ये हमारी Skin के लिए इतना फायदेमंद होता है। अगर आपने अभी तक रेडीमेड नहीं लिया है तो आप ना ही ले तो ज़्यादा बेटर है। मेरे होममेड pack को देखकर आपको दिल भी नहीं करेगा कि आप ले, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और आगे और बताने वाली हूँ, जब हम घर का एलोवेरा यूज़ करेंगे तो उसके क्या फ़ायदे और नुकसान हो सकते हैं, या इसमें और भी हमें क्या क्या इंक्लूड करना है जो इतना ज़्यादा रिजल्ट आएगा। तो देखिए मैं ज़्यादा बोलूँगी, बट आप मेरी वीडियो में रिजल्ट देखेंगे ना तो आप खुद बोलने को तैयार हो जाएंगे, मजबूर हो जाएंगे। और जब आप मजबूर हो जाएंगे तो मुझे ढेर सारे लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। saffron gel बनाने के लिए यहाँ पर हमें दो लीव्स चाहिए एलोवेरा की। ये मैं अपने प्लांट में से निकाल कर लेकर आई हूँ, बट आप ये मत सोचिएगा कि मैं अभी निकाल के लेके आई हूँ और अभी यूज़ कर रही हूँ, नहीं। इन्हें हमें दो दिन रखना होता है। इसमें से एक लिक्विड पदार्थ निकलता है जो येलो कलर का होता है और बाद में ब्लैक हो जाता है, वो निकल जाना चाहिए। अगर आप उसको बिना निकाले Skin पे अप्लाई करते हैं तो आपकी Skin में दाने हो सकते हैं, एलर्जी हो सकती है, क्योंकि इसे हम डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते। आपको इन बातों का ध्यान रखना है। और आपको पता है एलोवेरा के कितने फ़ायदे होते हैं हमारी Skin के लिए। ये Skin को मॉइस्चराइज करता है, Skin को हाइड्रेट करता है, Skin के दाग धब्बों को दूर करता है और Skin को ग्लोई और शाइनी करता है। तो इसे आपको हमेशा अपनी Skin पे अप्लाई करना चाहिए, कभी किसी के साथ या कभी किसी के साथ। इस तरीके से हमने दोनों तरफ से इसको कट कर लिया है, ऊपर से भी निकाल लिया इसका गुद्दा। अब हम चाकू की हेल्प से इस तरीके से इसके गुद्दे को निकालेंगे। आप चाहें तो चम्मच की हेल्प से निकाल सकते हैं। अब ये देखिएगा मैं स्लैब पे निकाल रही हूँ, तो आप ये मत सोचिएगा कि मेरी स्लैब गंदी होगी। मैंने बहुत अच्छे से इसको क्लीन किया है क्योंकि मुझे फेस पर अप्लाई करना है। तो कभी भी जब भी आप अपनी Skin पे कुछ भी अप्लाई करेंगे तो वो जगह बिल्कुल क्लीन होनी चाहिए, चाहे आपकी प्लेट है चाहे इस तरीके की स्लैब है। तो मैंने इस तरीके से इसको स्लैब पे निकाला है और इसे मैं प्लेट में रख लूँगी। और इतना करने के बाद भी ये अलग-अलग रहता है, फेस पे अप्लाई नहीं हो पाएगा। आप इसमें जब केसर मिलाएंगे तो भी अप्लाई नहीं होगा। तो इसको इस तरीके से अपनी प्लेट में ले लेना है आपको। इस तरीके से मैं सारा निकाल लूँगी प्लेट में। और ये देखिए हमारा इतना निकला है, ये हमारा पंद्रह से बीस दिन चल जाता है। और इस तरीके से हम इसे मिक्सी में डालेंगे, क्योंकि देखिए ग्राइंड के बिना बिल्कुल भी नहीं लगेगा ये, क्योंकि ये बहुत लेसी लेसा और गूदा सा होता है, तो ये फेस पे अप्लाई नहीं होगा, तो इसीलिए इसे हमें ग्राइंड करना पड़ेगा। अगर आप अपने हेयर में भी लगाते हैं तो भी आप इसको मिक्सर में इस तरीके से ग्राइंड कर लीजिएगा, जैसा कि मैं कर रही हूँ।
एक ही बार घुमाएंगे बहुत अच्छे से हो जाएगा, बिल्कुल पतला सा बन जाएगा ये, तो बहुत अच्छे से अप्लाई भी होगा। तो इस तरीके से हमने कर लिया है। इसको खोल के अलग निकाल देंगे साइड में और फिर एक कंटेनर ले लीजिएगा, चाहे वो प्लास्टिक का हो चाहे वो कांच का हो, उसमें आप इसको पलट लीजिएगा यानी निकाल लीजिएगा। अभी हम इसको साइड कर देते हैं, हम चलते हैं दूसरी तरफ। यहाँ पर जब मैंने saffron gel मंगवाया था अपना खादी का, जो मैंने आपको दिखाया था रेडीमेड, तो मैंने उसी के साथ केसारी का ये सैफ्रॉन लीव्स मंगवाई थी, जिसका मैंने सोच लिया था कि आपको होममेड भी बताऊंगी। और ये देख लीजिएगा, इसमें और भी अलग-अलग ब्रांड मिलते हैं, बट मैंने यही मंगवाया, तो इसके लिंक भी आपको दे दूंगी। आज मैंने गैस चलाई हुई है और आप सोच रहे होंगे ना फ्रंट में देख के कि मैं क्या कर रही हूँ, तो देख लीजिएगा गैस पे क्या करना है। गैस को ऑन कर लेंगे, फ्लेम को स्लो पे रखेंगे और इस तरीके से तवा रख लेंगे अपना। मेरे पास दो तवे, एक मैं खाने में यूज़ करती हूँ, इस पर एक्स्ट्रा करती रहती हूँ। और इस तरीके से एक टिश्यू लेना है आपको, टिश्यू में उतनी लीव्स रखिएगा जितनी आपको चाहिए। तो आप, मैंने थोड़ी ज़्यादा लिया है, आप चाहे तो थोड़ी कम ले लीजिएगा। आप बार बार यूज़ करना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं तो हल्की सी कम भी ले सकते हैं। और इस तरीके से टिश्यू को बिल्कुल रैप करके तवे पे रख देंगे और फ्लेम को बिल्कुल धीमी ही रखेंगे, ज़्यादा हाई पे नहीं रखना है आपको। और इसको अच्छे से हाथों से गर्म करते हुए करना है आपको। अगर आप सोचेंगे कि ये गर्म क्यों कर रही हूँ, या आपने देखा होगा कई पानी में मिक्स कर देते हैं, वो गलत होता है। आपको पानी तो इसमें मिक्स ही नहीं करना है, क्योंकि एलोवेरा एलोवेरा जो यूज़ करें वो खुद ही एक पानी फॉर्म में हो जाता है। तो यहाँ पर हमें इस तरीके से इसको यूज़ करना है। और देखिए जब गर्म करने के बाद मैं इसको खोलूँ खोलूँगी ना, तो आपको टिश्यू पे भी इसका कलर दिखाई देगा। आपको दिख रहा है ना येलो येलो सा कलर, ये सैफरॉन का कलर है। और इस तरीके से गर्म हो गया है तो ये रंगत को छोड़ देगा। अगर आप इसकी लीव्स को ऐसे ही डालेंगे इसमें कि सोचेंगे मैं क्यों गैस को चलाऊं या क्यों मैं गर्म करूं, मैं ऐसे ही डालूं, तो वो आपको कलर नहीं देगा, उसका कोई आपको यूज़ नहीं मिलेगा, बेनिफिट भी नहीं होंगे उसके। तो इसको गर्म करना बहुत ज़रूरी है। ये धीरे धीरे अपना कलर छोड़ना शुरू हो जाएगा। उसके बाद सीरम लिया है हमने, यहाँ पर मैंने गुड वाइब्स का विटामिन बी सी सीरम लिया, vitamin B three C serum लिया है। और आप यही लीजिएगा, ऑल स्किन टाइप के लिए बहुत ही बेटर है। इसमें विटामिन सी है और बी थ्री है। उसके बाद ले लेंगे, उसके सात से आठ ड्रॉप डालिएगा इतने इतने में। इसके बाद लिया है कोकोनट ऑयल और इतनी से ड्रॉप लेने हैं आपको। मैं दिखा रही हूँ क्वांटिटी, आप खुद देख लीजिएगा। इतना सा मिलाना है, ज़्यादा भी नहीं मिलाना है कि तेल तेल हो जाए या आपकी ऑयली स्किन है तो आपको नुकसान हो जाए। ये ऑल स्किन टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं, जिनकी एंटी एजिंग स्किन है, जिनके पिगमेंटेशन है, जिनके सनबर्न हो गया है, जिनके टैनिंग है, सभी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। इतना अच्छा ग्लो आएगा ना, अगर आपकी स्किन बहुत ड्राई है, आपको बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, तो उसके लिए भी बहुत बेस्ट है। यहाँ पर हमारा इस तरीके से मिक्स करने के बाद बनकर रेडी हो गया है और देख सकते हो धीरे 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 इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। बट मैं आपको लीव्स का कलर भी दिखाने वाली हूँ आगे वीडियो में। आप मेरा फेस यहाँ पर देख सकते हो, मैंने सिर्फ लिपस्टिक अप्लाई की हुई है, कुछ भी नहीं लगाया है। फेस कितना डल लग रहा है, इतना ग्लो भी नहीं है। मैं अप्लाई करूँगी तो मेरी वीडियो में धीरे धीरे आप देखते जाइएगा, चौंक जाएंगे आप भी रिजल्ट देख के, क्योंकि मैं खुद शॉक्ड हो गई थी देख के। मुझे लगा यार मैंने खादी का मंगवाया, इससे अच्छा मैं पहले होममेड ही ट्राई कर लेती, बट यार ये नहीं पता था ना कि कई बार चीज़ें जो बनी हुई होती हैं उनके रिजल्ट कुछ नहीं होते, जो हमारे किचन के इंग्रेडिएंट्स वो रिजल्ट दे जाते हैं। यहाँ पर आपको इसको लगाने के बाद तीन से चार मिनट मसाज करनी है और मसाज करने के बाद भी आपको इसको अपनी Skin पे छोड़ना है इसको ड्राई होने के लिए, क्योंकि देखो हर चीज़ का लगाने का अपना मेथड होता है। अगर आप इसको लगा के वॉश करेंगे तो ये असर कहाँ करेगा। जब आप इसे पाँच से सात मिनट के लिए या तीन से चार मिनट के लिए Skin पे छोड़ेंगे तो Skin में जाएगा, Skin को हाइड्रेट करेगा, मॉइस्चराइज करेगा, दाग धब्बों पे असर करेगा, तभी तो आपको रिजल्ट मिलेंगे ना। और सीरम इंक्लूड किया है तो वो आपके डीप लेयर पे जाएगा, तो देखिए कितने फ़ायदे मिलेंगे आपकी Skin को। तो आपको लगा के रखना है और लगाने के बाद जब आप इसे रखते हैं और जब ये ड्राई हो जाता है तो आप उसका भी ग्लो देख लीजिएगा कितना आएगा। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी मसाज की, उसके बाद मैं इसको छोड़ दूँगी Skin को टाइट करते हुए, यानी मैं जब भी करती हूँ ना अपनी Skin पे ऊपर की तरफ Skin को लिफ्ट करती हूँ। चलिए मैं आपको अब हाथ पे दिखा दिखा देती हूँ। आप कहीं ये सोचे मैम आपकी Skin में तो वैसे ही ग्लो रहता है, तो ये हैंड पे रिजल्ट देख लीजिएगा खुद ही कि हाथ में भी कितना शाइन कर रहा है। ये बहुत ही अच्छा है saffron gel और अभी तक यूट्यूब पे शायद किसी ने इतने अच्छे रिजल्ट के साथ नहीं दिखाया होगा। और मैं देखो बोल रही हूँ बट मैं तो कहूँगी ट्राई करके देखिएगा और जब आपको ऐसे ही रिजल्ट मिलेंगे ना तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेमेडी अच्छी होती है या नहीं होती। जो भी रेमेडी देती हूँ हंड्रेड परसेंट रिजल्ट के साथ और पहले खुद करके देखती हूँ। यहाँ पर देखिए अभी सूखने के लिए छोड़ दिया है। यहाँ पर मैं तब तक आपको कलर दिखा देती हूँ। ये देख सकते हैं मेरी उंगली और अंगूठे में किस तरीके का कलर निकल रहा है। तो आप लीव्स को इसे तरीके से रगड़ेंगे ना तो कलर निकलेगा इसमें से येलो सा, बहुत ही प्यारा सा। और हाँ, मैं एलोवेरा gel के बारे में बताना चाह रही थी कि लिप्स का यूज़ ना करके अगर आप रेडीमेड लेके मिक्स करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि लिप्स को दो दिन रखने के बाद भी हल्की ईचिंग हो रही थी, तो सेंसिटिव Skin वालों को हो सकता है problem हो जाए, तो आप रेडीमेड ही मिक्स करें तो ज़्यादा बेटर। इसको सूखने के लिए छोड़ दीजिएगा, जब ये सूखेगा तो आपको और भी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपको पता है मेरे चैनल पर गिव अवे चल रहा है, गिव अवे में पार्टिसिपेट आप भी कर सकते हैं, आप भी विनर बन सकते हैं। और इसके लिए आपको मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, फ्रेंड के साथ शेयर करना होगा, लाइक शेयर कमेंट करने होंगे। वीडियो में एक फ़ाइल बनानी होगी जिससे आप मेरे गवर्नमेंट रजिस्टर्ड सर्टिफिकेट ले सकते हैं और आप भी बन सकते हैं मेरे गिव अवे विनर। मैंने फेस को वॉश कर लिया है, आप देख सकते हैं, और वॉश करने के बाद भी आपको मैं ग्लो दिखाऊंगी, कुछ भी अप्लाई नहीं करूंगी, skincare के बिना ही दिखाऊंगी। और जब आप फेस को क्लीन करते हैं ना टॉवल से, तो आपको डैब डैब करके करना है, कभी भी फेस को रगड़ना नहीं है आपको। रगड़ के फेस को क्लीन नहीं करना है, उससे Skin लटकती है। ये देखिएगा जैसे ही मेरा फेस सूखता जाएगा आपको दुगना रिजल्ट दिखता जाएगा और आप मेरे saffron gel का रिजल्ट देख सकते हैं सामने। बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो ज़्यादा बोलने से अच्छा है कि आप भी ट्राई करिएगा और जब ट्राई करेंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इसके रिजल्ट कैसे मिले, ताकि लोगों को पता चले कि मैं जो भी दिखाती हूँ बिल्कुल रियल दिखाती हूँ, कोई फेक नहीं होता है। और यहाँ पर मैंने हल्की सी लिपस्टिक लगा लिया, बिंदी लगा लिया है और यहाँ पर भी देख सकते हैं आप मेरी Skin कितनी अच्छी लग रही है। और आपको इस saffron gel के रिजल्ट अच्छे लगे या रेडीमेड वाले के, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। और आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।
लाइक करिएगा, शेयर करिएगा फ्रेंड के साथ और फेसबुक पेज को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और अच्छा लेके, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक।